दोस्तों आज हम आपको राजू तोता और जादूई जंगल की कहानी सुनाएंगे हरे भरे जंगल में राजू नामा के चतुर और निडर तोता रहता था राजू अपने रंग बिरंगे पंखों और तेज बुद्धी के लिए प्रसित था एक दिन उसने सुना की जंगल के दूसरे छोर पर एक जादूई जंगल है जहां हर पेड पौधा, हर फूल और हर जीव जादूई सक्तियों से भरा हुआ है राजू ने तै कि वह उस जादूई जंगल की यात्रा पर जाएगा और वहां के रहस्यों को खोजेगा अगले दिन सुबा सुबा राजू ने अपनी यात्रा सुरू की, उसने अपने दोस्तों को अलविदा कहा और उडान भरी, रास्ता लंबा और कठिन था लेकिन राजू ने हिम्मत नहीं हारी, उर्ते उर्ते वह एक विसाल नदी के पास पहुचा नदी को पार करना मुश्किल था लेकिन राजू ने अपनी तेज उडान की सक्ति का उपयोग किया और नदी को पार कर लिया आगे चल कर राजू एक घंगल में पहुचा वहां उसने देखा रास्ते में बड़े बड़े पेड़ और काटेदार ज़ाडियां है राजू ने सोचा यह जगा तो बहुत खतरनाक है लेकिन अगर मुझे चादू जंगल तक पहुचना है तो इन सब का सामना करना पड़ेगा उसने अपनी तेज बुद्धी का इस्तमाल किया और धीरे धीरे रास्ता पार किया कुछ समय बाद राजू ने देखा कि उसके रास्ते में एक बड़ा अजगर सो रहा है राजू ने सोचा अगर मैं इसे चुप चाप पार कर लूँ तो यह मुझे नुसकान नहीं पहुचाएगा वह धीरे धीरे उड़ते हुए अजगर के पास से निकल गया और बिना सोर किये आगे बढ़ गया आखिरकार राजू ने जादूई जंगल की पहली छलक देखी वहां के पेड़ पौधे अदुभूत और चमकीले थे फूल अपने आप खिल रहे थे और हवाएं में मीठी खुस्बू बिखेर रही थी राजू ने सोचा यह जगा वाकई जादूई है जादूई जंगल में चलते चलते राजू ने एक बूढ़े उल्लू को देखा उल्लू ने कहा हे राजू मैं तुम्हारे आने की प्रतिक्छा कर रहा था मैं इस जंगल का रख्छत हूँ यहा इसे समस्दारी से उप्योग करना होगा राजू ने उल्लू से पूछा मुझे यहां के रहस्यों के बारे में और बताओ मैं यहां सीखने और जानने के लिए आया हूँ उल्लू ने उसे बताया कि इस जंगल में एक जादूई जहरना है जिसका पानी पीने से कोई भी अप जहरने की खोस रू की रास्ते में उसने कई तरह की चुनोतियों का सामना किया लेकिन उसकी सच्चाई और हिम्मत ने उसे हर मुश्किल से पार्ग पाने में मदद की आखिरकार वह जादूई जहरने तक पहुचा जहरने का पानी साप और चमकीला था राजू ने अपनी च उसकी इच्छाएं पूरी होने लगी हैं उसने सोचा मैं इस सक्ति का उपियोग अपने दोस्तों की भलाई के लिए करूँगा राजू ने जादू इस चंगल से लोटने का फैसला किया और अपने दोस्तों के पास वापस चला गया उसने अपने यात्रा के बारे में बताया जादू इजरने की कहानी सुनाई उसने जरने के पानी का थोड़ा हिस्सा अपने दोस्तों को भी दिया जिससे वे सब खुस और प्रशिद हो गए राजू की इस अद्भूत यात्रा की कहानी जंगल में मसुहूर हो गई सभी पच्छियों ने उनसे सीख की सच्चाई हिम्मत और नेक इरादों से किसी भी मुश्किल कार को किया जा सकता है और सची सफलता प्राप्त की जा सकती है